हाय गाइस, मैं हूँ प्रीति और आप सभी का pihu prince world में स्वागत है। आशा करती हूँ आज का दिन आपका शुभ बीत रहा होगा। आज के वीडियो में जानेंगे जिन मदर्स के जो breastfeeding मदर्स है उनके ब्रेस्ट बड़े और लूज़ हो, उन्हें क्या करना चाहिए, उन्हें ना कौन सी चीज़ के बारे में टेंशन लेना चाहिए और कौन सी चीज़ों के बारे में टेंशन नहीं लेना चाहिए, आज के वीडियो में बताऊंगी। वीडियो जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए अंत तक बने रहिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरा चैनल देख रहे हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप जान लेना चाहिए कि अगर आप breastfeeding mother हो और अगर आपका जो ब्रेस्ट की साइज़ है वो ज़्यादा बड़ी है और वो लूज़ है तो आपको है ना ब्रा पहनना कंपलसरी है। फ्रेंड्स आपको इतना याद रखना है कि अगर आप breastfeeding करा रहे हो तब भी आपको जो ब्रा है वो पहन के रहना है, और अगर breastfeeding नहीं करा रहे हो तब तो पहन के ही रहोगे। आपको है ना प्रेफरेबली वही ब्रा सिलेक्ट करना है जो breastfeeding ब्रा आता है ना, वही पहनना है। जो नॉर्मल ब्राज होते हैं वो नहीं पहनना है। अब आप पूछोगे कि है ना breastfeeding वाला ही क्यों पहनना है, नॉर्मल क्यों नहीं पहन सकती? वो इसलिए क्योंकि है ना आप उठा के मतलब जो ब्रा को उठाओगे और फिर उसके बाद breastfeeding कराओगे ना, उससे क्या होता है कि आपकी जो ऊपर की साइड है ना ये वाली, उसके रबड़ के वजह से नीचे प्रेस होती है और वो नीचे प्रेस होने की वजह से ऑलरेडी आपका लूज़ है तो उससे और लूज़ होने लगता है। इस वजह से आपको breastfeeding ब्रा ही पहननी है। breastfeeding ब्रा में ये एडवांटेज होता है कि आप है ना उसका जो फ्लैप है कुछ यहाँ पर होता है और उसे इस तरह से खोलोगे ना तो नीचे से सपोर्ट मतलब कि वो जो ब्रा है वो है ना पूरा खुल जाता है और आप वहाँ से दूध पिला सकते हो। प्लस नीचे से सपोर्ट आपको मिलता है वो ब्रा के वजह से, जिसकी वजह से आपका और लूजनेस नहीं होती, क्योंकि है ना breastfeeding के टाइम पे आप जानते ही होंगे कि है ना मिल्क से ब्रेस्ट फुल होने के वजह से भी नीचे की तरफ पुश होता है और आप दूध पिलाते समय भी वैसे ही होता है। इस वजह से ना आप उसे सपोर्ट मिलता है अगर है ना breastfeeding ब्रा पहनोगे तो। फ्रेंड्स ये तो हो गई पहली बात। दूसरी बात जानते हैं कि कई कई लोग बोलते हैं कि आप तेरा ब्रेस्ट बड़ा है, लूज है, इसके वजह से जो तेरा ब्रेस्ट मिल्क है वो सही से नहीं आएगा, तो जैसे breast milk नहीं पिला सकती अपने बच्चे को। ये एकदम गलत है। आपका ब्रेस्ट साइज़ कैसा भी हो, कुछ भी हो, आप अपने बच्चे को अच्छे तरीके से अच्छी क्वांटिटी के साथ दूध पिला सकते हो। पॉइंट नंबर थ्री, अगर आपके ब्रेस्ट ना बहुत ज़्यादा लूज़ है तो आपको उसकी एक्सरसाइज करनी चाहिए, मसाज करनी चाहिए। breastfeeding से जब आप breastfeeding करा रही हो तब से आप शुरू कर सकती है सारे एक्सरसाइजेस और मसाजेस। फ्रेंड्स अगर आप कमेंट सेक्शन में बताओगे कि है ना आपको चाहिए वीडियो अबाउट ब्रेस्ट का मसाज और ब्रेस्ट लूजनिंग जो हो जाता है उसकी एक्सरसाइज, तो मैं आपके लिए वो भी वीडियो बना दूंगी।
फ्रेंड्स, पॉइंट नंबर फोर, जब भी आप ब्रेस्ट फ़ीड कर रहा हो ना तो आपके लैप के ऊपर जो गोदी है उसके ऊपर तकिया रख के ही बच्चे को ब्रेस्ट फ़ीड कराना चाहिए। अब आप पूछोगे क्यों, मैं तो ऐसे ही गोदी में बैठा के पिला देती हूँ तो उससे क्या होगा? फ्रेंड्स, उससे ये होगा कि अगर आप गोदी में तकिया नहीं रखोगे तो है ना बच्चे का जो लेवल है वो नीचे रहेगा, उसके वजह से बच्चा है ना निप्पल ना चूसते समय, दूध पीते समय निप्पल नीचे खींचने की संभावना रहती है, जिसकी वजह से और ब्रेस्ट सैगिंग हो सकती है। तो क्या करना है, गोदी में तकिया रखना है और बच्चे के नाक और ब्रेस्ट का जो निप्पल है वो एक लेवल में होना चाहिए, तो आप तब breastfeeding करवाइएगा। फ्रेंड्स, पांचवी चीज़, जब भी आप है ना डिलीवरी करते हो उसके बाद ना मसाज शुरू हो जाता है। मसाज के टाइम पे ना आपको है ना स्ट्रिक्टली वार्न करना है मसाज वाली को कि है ना डाउनवर्ड मसाज ना करे, ब्रेस्ट का डाउनवर्ड करेंगे ना तो वो और लटकने लगेगा, क्योंकि आपका ब्रेस्ट का साइज़ जो है ऑलरेडी बड़ा है, जिसकी वजह से वो है ना हैवीनेस की वजह से और लटक जाएगा। आपको है ना उसको बोलना है अपवर्ड की तरफ मसाज करे और अच्छे तरीके से राउंड में मसाज करे, जिसके वजह से आपका जो ब्रेस्ट सैग है होना थोड़ा कम हो जाएगा। breastfeeding मदर्स बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेने का, क्योंकि है ना आपका ब्रेस्ट साइज़ जैसा भी हो, निप्पल साइज़ जैसा भी हो, आप है ना अपने बच्चे को कंफर्टेबली दूध पिला सकती हो और आपको कभी किसी चीज़ का प्रॉब्लम नहीं होगा। लोग जो बोले बोलते रहने दो, क्योंकि आपका बच्चा आपके साथ ही है, वही आपको लगे ट्रेन करेगा आपको कैसे दूध पिलाना है और कैसे नहीं। आज का वीडियो यहीं तक था। होप सो अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आने वाले वीडियोस किस टॉपिक पे चाहिए, तो मैं उस टॉपिक पे वीडियोस बना दूंगी। चलिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं पीयू प्रिंस, यहाँ तक वीडियो देखा है तो धन्यवाद।